हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सामाजिक विज्ञान की पेपर का यहाँ पे संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, यही पेपर आपकी 2024 में सेम टू सेम यही पेपर आएगा। फ्रेंड्स, आप सभी को इसमें सामाजिक विज्ञान के जितने भी मानचित्र वाले सवाल है, आपको मानचित्र में पूरा एकदम डिटेल से भर के आपको समझाने वाले हैं और इसके साथ में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं आप सभी को हल कराएंगे। फ्रेंड्स, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जब आपको पेपर मिलेगा तो यहाँ पे लिखा रहता है सबसे ऊपर अनुक्रमांक आपके पेपर पे, तो आपको यहाँ पे सबसे पहले आप अपना अनुक्रमांक लिख लीजिएगा। साथ में आपको क्या करना रहेगा, यहाँ पे अपना नाम लिखना रहेगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपका जो सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा इसको हल करने के लिए आपको जो समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है और आपका जो पेपर रहेगा पूर्णांक रहेगा इसका सत्तर नंबर का, ठीक है। इस पेपर का संपूर्ण हल देख के ही आप बोर्ड के एग्ज़ाम देने जाएं। यही पेपर 2024 में आने वाला है, ठीक है। देखिए यहाँ पे कुछ इसके निर्देश दिए गए हैं, आप इन निर्देशों को जान रहे होंगे। देखिए नोट में क्या है कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट रहेगा परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय दिया जाएगा, यानी इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए आपके पास टोटल पंद्रह मिनट का समय रहेगा। इस प्रश्न पत्र को आपको पंद्रह मिनट तक पढ़ना रहेगा। अब देखिए यहाँ पे कुछ इसके निर्देश दिए जाते हैं, ठीक है। इसके निर्देश में देखिए आपको बताते हैं कि इसमें दो खंड रहेगा, खंड और खंड ब, ठीक है। खंड अ में एक से बीस तक पूरा बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा जिसे ओ एम आर सीट पे आपको भरना रहेगा। आपको ओ एम आर सीट मिलेगा, उस पर आपको इस बहुविकल्पी प्रश्न जो रहेंगे इसको हल करना रहेगा, ठीक है। देखिए खंड अ में आपको जो ओ एम आर सीट रहेगा, ओ एम आर सीट पे आपको कभी भी इरेजर का प्रयोग, वाइटनर का प्रयोग या इस पर काट पीट आपको नहीं करना रहेगा। जो ओ एम आर सीट पर रहेगा उस पर आप एक बार भर देंगे तो उस पर आपको काटना या इरेजर या वाइटनर का प्रयोग नहीं करना है। इसके अलावा देखिए आपको क्या है, खंड ब में पचास अंक के वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे जिसमें आपके दो वर्णनात्मक प्रश्न पूछा जाएगा, वर्णनात्मक वन और वर्णनात्मक सेकेंड, ठीक है। और इसमें मानचित्र से संबंधित दो प्रश्न दिए जाएंगे। आपको जो मानचित्र से संबंधित प्रश्न रहेंगे आपको पूरा इस मानचित्र पे भर के पूरा आपको बताएंगे ना, इसीलिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब यहाँ पे खंड ब है, सभी प्रश्न करना आपको अनिवार्य है। सभी प्रश्नों को आप उत्तर पुस्तिका पे साफ सुथरा लिखिएगा। फिर इसके देखिए आप इन सभी जितने हैं निर्देश इसको पढ़ लीजिएगा, जो इम्पोर्टेंट निर्देशांक निर्देश थे सभी आपको बता दिए हैं, ठीक है। अब चलिए देखिए अब प्रश्न हल करते हैं। देखिए आपके सामने यहाँ से स्टार्ट, देखिए ये प्रश्न है, जो ये इंस्ट्रक्शन दिया है वो इंग्लिश में दिया है, जो आपको हिंदी में बताएं वही चीज़ इंग्लिश में है, तो इससे आपको कोई मतलब है नहीं। अब यहाँ से खंड अ स्टार्ट होता है, ठीक है। खंड अ में क्या होगा, बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। टोटल कितने रहेंगे, बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। अब इसके निर्देश दिया वही दिया जो आपको अभी बताया है कि ओ एम आर सीट पर इसका उत्तर आपको देना है।
अब देखिए यहाँ से प्रश्न स्टार्ट होता है, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का रहेगा। आप वीडियो को पूरा फुल वॉच किया कीजिए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में आपसे एक भी प्रश्न गलती ना हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका पहला नंबर का सवाल क्या है कि ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध किस देश से था, ठीक है। तो ऑप्शन है वो ब्रिटेन से थे, जर्मनी के थे, फ्रांस के थे या इटली के थे। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इस नाम को जरूर याद रखिएगा, ये बहुत बोर्ड के एग्जाम में पूछता है, ठीक है। देखिए ऑटो वान जो बिस्मार्क का जो संबंध था आपका कहाँ से था, तो जर्मनी से था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि ऑटो वान बिस्मार्क किस देश के थे, तो जर्मनी के थे, ठीक है। देखिए आपको बता दें कि आपको प्रश्न जो है हिंदी में भी दिया है और सामने इसका इंग्लिश में दिया है, तो आपको हिंदी वाला करना है और इंग्लिश में छोड़ दीजिएगा, इसलिए कि उसी का इंग्लिश में लिखा है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका दूसरा नंबर का सवाल क्या है, नेपोलियन बोनापार्ट की पराजय कब हुई, ठीक है। जो नेपोलियन बोनापार्ट थे उसकी पराजय कब हुई, ऑप्शन को पढ़िए, 1814 में, 1815 में, 1816 में, 1817 में हुआ था। देखिए नेपोलियन बोनापार्ट जो थे उनका जो पराजय हुआ था 1815 में हुआ था, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपका तीसरा नंबर का सवाल क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी संघीय सूची का विषय है। आपको बताना है संघीय सूची का विषय कौन सा है। ऑप्शन है व्यापार है, कृषि है, रक्षा है या शिक्षा है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा संघीय सूची का विषय पूछा है, तो संघीय सूची का विषय में आपका आता है रक्षा, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके साथ में इस प्रश्न को याद रखिएगा, जो कृषि होता है राज्य सूची का विषय किसका है, राज्य सूची, और शिक्षा जो है समवर्ती सूची का है, किसका है, समवर्ती, ठीक है। इन प्रश्नों को जो बता रहे हैं इसको जरूर याद रखिएगा, बोर्ड के एग्जाम में यही सब प्रश्न आने वाला है आपके, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिए आप। देखिए यहाँ पे चौथा नंबर का सवाल ध्यान दीजिए क्या है आपका। देखिए ब्रेटन वुड्स नामक संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है, ठीक है। तो ऑप्शन अफ्रीका में, यूरोप में, अमेरिका में या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए ब्रेटन वुड्स नामक जो संस्थान है ना, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, ब्रेटन वुड्स नामक जो संस्थान है आपका अमेरिका में है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अगला नंबर पांचवा नंबर का सवाल देखिए कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसका कथन है। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, किसने कहा था, गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा था, बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, या जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, या महात्मा गांधी जी ने कहा था। देखिए यहाँ पे इस नारे को जरूर याद रखिएगा कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूँगा, बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा था। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए अगला नंबर का सवाल छठवां नंबर का कि भारत में मताधिकार की आयु क्या है, यानी कि मत देने का अधिकार क्या है। देखिए 21 वर्ष है, 18 वर्ष है, या 20 वर्ष है, या 25 वर्ष। तो देखिए भारत में मत देने का जो अधिकार है, यानी कितने आयु को व्यक्ति को मत देने का अधिकार है, तो 18 वर्ष के जो व्यक्ति हैं उनको मत देने का अधिकार है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। ठीक, देखिए सातवां नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी है क्योंकि यह है, ऑप्शन पढ़िए, सभी नागरिकों में समानता को बढ़ावा देती है, व्यक्ति की गरिमा को बढ़ावा देती है, ए और बी दोनों होगा या इनमें से कोई नहीं। तो लोकतांत्रिक जो शासन है, लोकतांत्रिक जो शासन की व्यवस्था है अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी मानी जाती है। इसमें क्या होता है कि सभी नागरिकों में समानता को बढ़ावा देती है, व्यक्ति की गरिमा को भी बढ़ावा देती है। तो इसका ऑप्शन ए और बी दोनों सही है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा, ए और बी दोनों सही होगा। ठीक है, देखिए अब आठवां नंबर का सवाल देखते हैं क्या है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई। ठीक है, भारतीय जो राष्ट्रीय कांग्रेस था उसकी स्थापना कब की गई थी। ऑप्शन है 1885 में, अगला ऑप्शन 1904, अगला ऑप्शन है अठारह और 1855। यहाँ पे याद रखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो अठारह सौ पचासी में हुआ था। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। नौवां नंबर का सवाल देखिए कि भारत में अवशिष्ट शक्तियाँ किसको प्राप्त हैं। ठीक है, राज्य को प्राप्त है, फिर इसके अलावा संघ है, ए और बी दोनों को या इनमें से कोई नहीं। देखिए अवशिष्ट जो शक्तियाँ हैं, ठीक है, किसको प्राप्त है, तो संघ को प्राप्त है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला नंबर देखिए, दसवां नंबर का सवाल आप ध्यान से देखिएगा कि भारतीय संविधान कब लागू किया गया था, यानी भारतीय संविधान को कब लागू किया गया था। ऑप्शन है पंद्रह अगस्त को, चौदह अगस्त को, पंद्रह दिसंबर को या छब्बीस जनवरी को। तो भारतीय संविधान जो लागू किया गया था कब लागू किया गया था, तो 26 जनवरी को भारतीय संविधान लागू किया गया था। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला, 26 जनवरी। तो भारतीय संविधान कब लागू हुआ था, तो 26 जनवरी को लागू हुआ था। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यहाँ पे अगला नंबर का सवाल ध्यान दीजिएगा, ग्यारह नंबर का सवाल यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में लाल मिट्टी पाई जाती है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, लाल मिट्टी याद रखिएगा। ठीक है, गुजरात में, उड़ीसा में, पंजाब में या उत्तर प्रदेश में। यहाँ से आपको बताना है कि लाल मिट्टी कहाँ पे पाई जाती है। तो लाल मिट्टी जो पाई जाती है उड़ीसा में पाई जाती है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा।
बारहवां नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन गैर परंपरागत है? यहाँ पे बताना है गैर परंपरागत आपको बताना है। देखिए ऑप्शन है कोयला होगा, प्राकृतिक गैस है, पवन ऊर्जा है या खनिज है। देखिए गैर परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत जो आता है आपका पवन ऊर्जा आता है, तो इसका सही जवाब होगा सी वाला, पवन ऊर्जा हो गया, सौर ऊर्जा हो गया, ठीक है, ये सब क्या होता है गैर परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत आते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए तेरह नंबर का सवाल कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बॉक्साइट का प्रमुख उत्पादक है? यानी बॉक्साइट सबसे ज़्यादा कहाँ पर उत्पादन होता है आपको ये बताना है। ऑप्शन उड़ीसा में होता है, और अगला ऑप्शन है पंजाब में, अगला ऑप्शन है तमिलनाडु, अगला ऑप्शन क्या है बिहार में। तो बॉक्साइट का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ पे होता है और किस राज्य में होता है, ठीक है, तो आपका होता है उड़ीसा में। कहाँ पे होता है? उड़ीसा में। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। देखिए चौदह नंबर का सवाल कि निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक खनिज है, यानी धात्विक खनिज बताना है आपको, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या बताना है, धात्विक खनिज। ऑप्शन है चूना पत्थर, सल्फर, मैग्नीज या कोयला, ठीक है, आपको क्या बताना है, धात्विक खनिज बताना है। तो यहाँ पे देखिए चूना पत्थर हुआ, सल्फर हुआ, कोयला हुआ, ये धात्विक खनिज नहीं है। धात्विक खनिज का मतलब जो धातु होता है, तो मैग्नीज क्या आपका एक प्रकार का धातु है, तो ये धात्विक खनिज हो जाएगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। यहाँ पे पंद्रह नंबर का सवाल देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा जैव संसाधन है। आपको यहाँ पे क्या बताना है, जैव संसाधन बताना है ना। ऑप्शन है लोहा होगा, मत्स्य उद्योग होगा, तांबा होगा, या इसके अलावा आपका क्या होगा, चट्टान होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बताना है आपको, बताना है जैव संसाधन। तो जैव संसाधन के अंतर्गत क्या आएगा, मत्स्य उद्योग आएगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप। देखिए सोलह नंबर का सवाल क्या है आपका कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक प्रतिशत प्रतिशत कृषि भूमि पर खेती की जाती है, यानी बताना है कि प्रतिशत की दृष्टि से सबसे अधिक खेती कहाँ पे की जाती है। ऑप्शन है मिजोरम में, मणिपुर में, केरल में या पंजाब में, ठीक है। देखिए आपको बताना है कि किस राज्य में सबसे अधिक प्रतिशत की दृष्टि से देखा जाए कृषि कहाँ पे होती है, तो सबसे ज़्यादा कृषि जो होती है आपका पंजाब में होता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, ठीक है। अब अगला नंबर देखिए सत्रहवां नंबर का क्या है, सत्रहवां नंबर का सवाल कि निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र का प्रतिशत राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन द्वारा निर्धारित किया गया है, ठीक है। ऑप्शन है तैंतीस, तिरालीस, तेईस या इकतीस, ठीक है। तो यहाँ पर सवाल को ध्यान से पढ़िएगा तब ऑप्शन दे पाएंगे। भौगोलिक क्षेत्र का देखिए यहाँ पे प्रतिशत राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन द्वारा निर्धारित किया गया है ना। यहाँ पे इस सवाल का सही जवाब होगा कि तैंतीस प्रतिशत, कितना, तैंतीस प्रतिशत। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही होगा। अब देखिए अट्ठारह नंबर का सवाल ध्यान से देखिएगा कि मानव विकास की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत से बेहतर स्थिति में है, ठीक है। मानव विकास की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत से बेहतर स्थिति में, आपको बताना कि भारत से बेहतर स्थिति में कौन है इस समय, ठीक है। ऑप्शन है पाकिस्तान है, नेपाल है, श्रीलंका है या बांग्लादेश है। तो देखिए यहाँ पे मानव विकास की दृष्टि से आपको बताना है कि कौन सा देश भारत से बेहतर है, तो वो है आपका श्रीलंका। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए 19 नंबर का सवाल क्या है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देखिए 19 नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आती है। देखिए यहाँ पे पूछ दिया ना प्राथमिक क्षेत्र, ऑप्शन है खनन होगा, इसके अलावा बर्तन बनाना होगा, और यहाँ पे भवन निर्माण या सिलाई। तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत कौन सा आता है, तो आपका आता है खनन। इस प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है खनन। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। देखिए अब इंग्लिश में है। चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न आपका क्या है, देखिए बीसवां नंबर का कि उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम कब बनाया गया था ना। उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम कब बनाया गया था, 1990 में बनाया गया था, उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ छियानवे या उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब बनाया गया था, तो उन्नीस सौ छियासी। देखिए यहाँ पे क्या होगा, उपभोक्ता अधिनियम कब बनाया गया था, तो उन्नीस सौ छियानवे। देखिए यहाँ पे है आपका ऑप्शन, ऑप्शन तो है नहीं, तो यहाँ देखिए ऑप्शन यहाँ पे गलती दिया है ना, यहाँ पे उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम याद रखिएगा, ये उल्टा ऑप्शन बना दिया ना, ये होगा आपका उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। यहाँ ऑप्शन गलती, इसको सही कर लीजिएगा कि उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम कब बनाया गया था, उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया था, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न थे आपको बता दिए, अब खंड ब के सभी प्रश्न देखते हैं, ठीक है। देखिए वर्णात्मक नंबर फर्स्ट है, ठीक है। आपको देखिए इसमें क्या करना है, लिखित प्रश्नों के उत्तर प्रत्येक लगभग 80 शब्द में लिखना है। कितने शब्द में, 80 शब्द में लिखना है, और प्रत्येक प्रश्न 4 नंबर का रहेगा। आप सभी प्रश्नों को देख लीजिए, आपको सभी प्रश्न बता देते। इसके बाद जो मानचित्र वाले जो सवाल है, मानचित्र वाले जो सवाल है उसको आपको मानचित्र पर भर के बताएंगे। इन प्रश्नों को देख लीजिए, इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। देखिए पहला प्रश्न पूछा जाएगा आपको बोर्ड के एग्जाम में, फ्रांस की क्रांति के मुख्य कारण क्या थे, अथवा में दिया है, इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए। साथ में नमक सत्याग्रह से आप क्या समझते हैं, इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए, ठीक है। जितने प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को एक जगह लिख के इसके आंसर को लिख के आप तैयार जरूर कर लीजिएगा, यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा, ठीक है। देखिए दूसरा नंबर का क्या है, किस प्रकार की लैंगिक भिन्नता से राजनीतिक को प्रभावित किया गया है, संक्षेप में लिखिए, इस प्रश्न को तैयार कीजिए। साथ में देखिए सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा है, इस कथन की विवेचना कीजिए। टोटल चार नंबर का अस्सी शब्द में लिखना है। देखिए तीसरा नंबर का जो सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाएगा, खनिज के संरक्षण की विवेचना कीजिए। इसके अलावा आपका अगला प्रश्न है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में वैश्वीकरण के महत्व की विवेचना कीजिए। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को आप एक जगह लिख के इन प्रश्नों को जरूर आप तैयार कर लीजिएगा। चार चार नंबर के आपके बोर्ड के एग्जाम में ऐसे प्रश्न आते हैं, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
देखिए चौथा नंबर का आपका सवाल क्या है कि झूम कृषि की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। टोटल चार नंबर का है। इसके अलावा देखिए अगला प्रश्न है, उपभोक्ताओं के शोषण के किन्हीं चार कारणों का समीक्षा कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये आपके थे वर्णात्मक फर्स्ट, अब वर्णात्मक जो सेकंड है, ठीक है। अब इसमें देखिए इसके निर्देश को पढ़ लीजिए। कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर प्रत्येक लगभग 150 शब्दों में लिखिए। इन प्रश्नों को आप ध्यान से देखिए कौन कौन सा प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। पांचवा नंबर का सवाल है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन से आप क्या समझते हैं, इस आंदोलन की सीमाओं सीमाओं पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। टोटल कितने नंबर का रहेगा, तीन और तीन कितने नंबर का रहेगा, टोटल छः नंबर का रहेगा ये प्रश्न, ठीक है। अथवा में दिया है कि भारतीय अर्थव्यवस्था पर संक्षिप्त महामंदी के किन्हीं चार परिणामों का उल्लेख कीजिए। टोटल कितने नंबर का रहेगा, एक आप परिणाम लिखते हैं तो एक डेढ़ नंबर का रहेगा, कितने नंबर का, डेढ़। इस प्रकार से टोटल कितने नंबर का हो जाएगा, ये छः नंबर का हो जाएगा, ठीक है। इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए। साथ में देखिए यहाँ पे पांचवा नंबर का क्या प्रश्न आपको तैयार करना है कि भारतीय संघ एक अर्ध संघीय ढांचा है, इसकी पुष्टि में किन्हीं दो कारकों का उल्लेख कीजिए। टोटल कितने नंबर का रहेगा, छः नंबर का प्रश्न रहेगा, ठीक है। अगला है लोकतांत्रिक सुधार से आप क्या समझते हैं, इसके लिए उठाए जा सकने वाले किन्हीं दो कदमों का उल्लेख कीजिए। टोटल छः नंबर का। इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए आपका सातवां नंबर का सवाल क्या है, मृदा अपरदन का क्या अभिप्राय है, इस समस्या के समाधान हेतु कोई चार उपाय बताना है। टोटल छः नंबर का रहेगा। अथवा में दिया है संसाधन नियोजन की आवश्यकता क्यों है, भारत में संसाधन नियोजन हेतु कोई चार उपाय लिखिए। टोटल चार छः नंबर का, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, इस प्रश्न को आप एक जगह लिख के इसकी तैयारी कीजिए। आठवां देखिए क्या है, विकास की अवधारणा क्या है, सामान्यतः इसमें किन घटकों को सम्मिलित किया गया है। टोटल कितने नंबर का, छः नंबर, छः नंबर का है। इसके अलावा आपको तैयार करना है कि तृतीय क्षेत्र क्या है, इसकी विशेषताओं की समीक्षा कीजिए। टोटल छः नंबर का रहेगा। ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में जितने बताएं जरूर आएगा, इसको आप एक जगह लिख के तैयार कर लीजिए, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए अगला सवाल क्या है, मानचित्र से संबंधित प्रश्न है, ठीक है। आपको क्या करना है कि नाइन ए और नाइन बी दो मानचित्र दिए हैं और टोटल एक, देखिए नाइन ए का पाँच नंबर का रहेगा, नाइन बी का पाँच नंबर का। इस प्रकार से देखा टोटल मानचित्र से संबंधित दस नंबर का सवाल आता है। आप सभी को जो मानचित्र वाले सवाल है आप सभी को पूरा मानचित्र पे आपको हल करके बताएंगे। देखिए यहाँ पे नाइन ए का, ठीक है। देखिए नाइन ए का क्या है आपका, निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में डॉट चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाना है। सही नाम और सही अंकन के लिए आपको एक बटा के दो और एक बटा के दो अंक निर्धारित किया गया है। यदि आप उसका सही नाम लिखते हैं और सही अंकन करते हैं तो कितना मिलेगा, एक बटा के दो, एक बटा टोटल एक नंबर मिलेगा एक प्रश्न पे।
तो देखिए आपका जो पहला नंबर का सवाल है, यहाँ ध्यान दीजिए, वह स्थान जहाँ सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। तो इसको उत्तर पुस्तिका पे आपको लिखना है कि वह स्थान जहाँ सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो कहाँ पे हुआ था? देखिए पहले आप उत्तर पुस्तिका पे इस तरह आंसर लिखिएगा। तो कहाँ पे हुआ था? तो कलकत्ता में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता, इसको याद रखिएगा, ठीक है। वह स्थान जहाँ सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता। यदि आप कलकत्ता लिखते हैं तो इस पर एक बटा के दो नंबर मिल जाएगा। अब देखिए इसको मानचित्र पे कैसे भरेंगे, तो देखिए आपका ये मानचित्र है। अब इसमें देखना है कि कलकत्ता है कहाँ पे। तो देखिए ये आपको होता है बांग्लादेश, बांग्लादेश के बगल में है ये पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल का राजधानी क्या है? कलकत्ता। तो यहाँ पे आपका कलकत्ता पड़ता है। तो इस तरह डॉट द्वारा दिखाना है और इसको करके देखिए नाइन ए का कौन सा है? नाइन ए का पहला है, और यहाँ पे लिख दीजिएगा कलकत्ता, कलकत्ता, ठीक है। इस प्रकार से लिखते हैं तो आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो कलकत्ता आप यहाँ पे भर लिए। चलिए ठीक है, अब अगले प्रश्न को यहाँ पे देखते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे, वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, कहाँ पे हुआ था? तो यहाँ पे आंसर लिखेंगे अमृतसर, अमृतसर, अमृतसर लिख लेंगे। तो देखिए अब यहाँ पे लिखे हैं तो इसका आंसर कैसे, देखिए अब मानचित्र पे इसको कैसे भरेंगे आप ध्यान दीजिएगा। देखिए मानचित्र है, मानचित्र में अमृतसर कहाँ पे पड़ता है? तो देखिए यह है पंजाब, पंजाब में पड़ता है आपका अमृतसर, ठीक है, यह है पंजाब। तो देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, ऐसे खींचेंगे, ये नाइन ए का कौन सा है, नाइन ए का सेकंड वाला है, ठीक है। और यहाँ पे लिख लीजिएगा अमृतसर, क्या लिखेंगे? अमृतसर। जैसे भरे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में साफ सुथरा भरिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए क्या है आपका तीसरा नंबर का, वह स्थान जहाँ से महात्मा गांधी ने नमक कानून तोड़ा है, ठीक है। महात्मा गांधी ने कहा नमक कानून कहाँ से तोड़ा है? तो देखिए आपको पता है डांडी से। कहाँ से? तो इस तरह आंसर लिखिएगा डांडी। अब देखिए डांडी है कहाँ पे, देखिए फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, आपका डांडी पड़ता है गुजरात में, ठीक है। तो अब गुजर मानचित्र में देखें गुजरात है कहाँ पे, तो गुजरात देखिए यहाँ पे है। यहाँ पे अब क्या करेंगे, इस प्रकार से नाइन ए का कौन सा है, थर्ड वाला है, और यहाँ पे लिख लीजिएगा डांडी, ठीक है, डांडी, ठीक है। तो आप याद रखिए डांडी कहाँ पे है, गुजरात में, और यहीं से नमक कानून तोड़ा गया था, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखिए, यहाँ पे चौथा नंबर का क्या है कि गुजरात का वह स्थान जहाँ किसानों ने सत्याग्रह आंदोलन किया था, ठीक है। गुजरात में का वह स्थान जहाँ किसानों ने सत्याग्रह आंदोलन किया था, तो कहाँ से किया था? तो अहमदाबाद, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखिए आप अहमदाबाद, कहाँ से किया था? अहमदाबाद, ठीक है। जैसे बता रहे उसको याद रखिए, अहमदाबाद, ये अहमदाबाद कहाँ पे पड़ता है? तो अहमदाबाद पड़ता है गुजरात में। अब देखिए इसको भरेंगे कैसे, देखिए ये मानचित्र है, मानचित्र में गुजरात अभी बताएं यहाँ से, तो यहाँ से खींच लीजिएगा। ये नाइन ए का कौन सा है, नाइन ए का चौथा नंबर है, और यहाँ पे लिख दीजिए अहमदाबाद। क्या लिखेंगे? अहमदाबाद, ठीक है। तो इस तरह आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब अगला नंबर का सवाल देखिए क्या है कि वह स्थान जहां उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। तो उन्नीस सौ उनतीस में ध्यान दीजिए, उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो लाहौर में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? लाहौर, जो इस समय वर्तमान समय में कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। अब देखिए इसे मानचित्र में भरेंगे तो कैसे भरेंगे। देखिए ये आपका भाग क्या है? पाकिस्तान है, और ये पड़ता है यहाँ पे लाहौर पड़ता है। तो इस तरह करके थोड़ा सा दूरी पर करके बना लीजिएगा। देखिए कौन सा है, नाइन ए का लास्ट है ना, पाँचवा नंबर का, नाइन ए का लास्ट वाला, क्या यहाँ पे लिखेंगे? लाहौर, लाहौर, ठीक है। देखिए इस प्रकार से मानचित्र पे आपको पूरा करना रहेगा, ठीक है। यदि आप मानचित्र पे इस तरह भरते हैं तो आपका बोर्ड के एग्जाम में एक नंबर भी नहीं कटेगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए ये आपका नाइन ए का जो प्रश्न था वही इंग्लिश में, तो इंग्लिश वाला तो आपको करना नहीं है, छोड़ देना, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए नाइन बी का, ठीक है, नाइन बी का निर्देश क्या दिया गया, दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाना है आपको। देखिए यदि सही नाम लिखते हैं तो एक बटा दो नंबर, और सही दर्शाते हैं तो एक बटा टोटल एक नंबर, तो टोटल इस पर कितना है, पाँच नंबर का ये भी है। अब देखिए इस सवाल को कैसे करेंगे। पहला सवाल आपका है कि उत्तर भारत की एक नदी, ठीक है, इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है आपको। देखिए उत्तर भारत के एक नदी का नाम लिखना है तो क्या है, अब उत्तर भारत में कौन सी नदी बहती है, गंगा ना, तो गंगा लिख लीजिए। अब देखिए इसको मानचित्र पे कैसे दिखाएंगे, तो आपको पता है कि उत्तर प्रदेश से होके गंगा जाती है, और किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो चिन्ह देख रही है ऐसे दिखाना है ना। तो चलिए इस प्रकार से आप कोष्टक बना लीजिएगा और उसमें वाई बना लीजिएगा। देखिए ये उत्तर प्रदेश है और इस तरह कोष्टक बनाइएगा इस प्रकार से, इसमें आप वाई की तरह बना लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे इसको लिख लीजिए कौन सा, नाइन बी का पहला, और यहाँ पे लिख लीजिए गंगा, गंगा नदी, ठीक है। एक नदी का नाम उत्तर भारत के दिखा रहा है तो गंगा नदी इस प्रकार से भर लीजिएगा, ठीक है। समझ में आ गया आपको। अब देखिए अगला नंबर का सेकेंड, एक ताप विद्युत केंद्र इस चिन्ह द्वारा दिखाना है आपको। देखिए यहाँ पे ताप विद्युत केंद्र दिखाना है, तो आपको पता है ताप विद्युत केंद्र, तो आपको उत्तर प्रदेश में ओबरा जानते हो, ओबरा नाम, ओबरा में क्या है आपका, एक ताप विद्युत केंद्र है, ठीक है, बिजली, ठीक है, ओबरा, ओबरा में है। अब देखिए इसको कैसे दिखाना है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कैसे दिखाएंगे। देखिए ये मानचित्र आपके सामने है, ये उत्तर प्रदेश है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, आप इस तरह गोला बनाएंगे, प्लस का चिन्ह इसमें बना देंगे, इस तरह प्लस का चिन्ह। ये कौन सा है, नाइन बी का सेकेंड वाला है, और यहाँ पे लिख लीजिए ओबरा, ओबरा में आपका एक थर्मल पावर प्लांट है, ठीक है, थर्मल पावर प्लांट है, ये हो गया आपका। अब देखिए यहाँ पे सवाल ध्यान से दे, देखिएगा तीसरा नंबर का। फ्रेंड्स यदि आपको इसमें कुछ शोर आवाज़ आ रही होगी तो उसको आप क्या कीजिएगा, थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि भारत के पूर्वी तट का एक समुद्री पत्तन डेल्टा के त्रिभुज चिन्ह द्वारा दिखाना है ना, भारत के पूर्वी तट पर क्या समुद्री पत्तन को दिखाना है। तो देखिए ये भारत है, भारत का ये वाला भाग जो इधर वाला भाग है उत्तर पूरब है, और ये ऊपर वाला भाग उत्तर होता है, इधर का पश्चिम होता है, नीचे वाला दक्षिण होता है, ठीक है। आपको पूर्वी तट पर एक पत्तन दिखाना है, तो पूर्वी तट पर एक पत्तन देखेंगे तो कोलकाता में पड़ता है, आपको पश्चिम बंगाल में एक पत्तन है। तो देखिए ये आपका अभी बताया पश्चिम बंगाल है। यहाँ पे आप क्या करेंगे, पहले यहाँ पे लिख लीजिए, पहले तो यहाँ पे आंसर लिखेंगे ना, इसका पत्तन का नाम लिख दीजिए कोलकाता। क्या लिखेंगे, कोलकाता, कोलकाता लिख लीजिए। अब कोलकाता लिखने के बाद देखिए मानचित्र ये है। अब इसमें क्या करेंगे, त्रिभुज एक बना लेंगे। त्रिभुज बनाने के बाद कौन सा है, नाइन बी का कौन सा तीसरा है ना, तीसरा लिखिए, और यहाँ पे कोलकाता लिख लीजिएगा, सिर्फ इतना ही कोलकाता, ठीक। इस प्रकार से मानचित्र को भर लीजिएगा। अगला देखिए यहाँ पे सवाल, अब क्या है अगला कि चाय उत्पादक कोई एक क्षेत्र चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो चाय उत्पादक आप सभी को पता होगा, बहुत प्रश्न पूछता है। तो चाय उत्पादक कोई एक क्षेत्र, तो उसका नाम क्या है, असम। असम में जानते हैं कि चाय का उत्पादन होता है, ठीक। इस तरह लिख लेंगे। लिखने के बाद अब देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे, तो अब देखिए असम है कहाँ पे, तो देखिए ये वाला भाग जो है ना, ये वाला भाग जो यहाँ से ये भाग है ना, ये वाला, ये असम है। तो अब यहाँ से ऐसे तीर खींचिएगा, ये नाइन बी का कौन सा है, चौथा नंबर है, नाइन बी का चौथा, और यहाँ पे लिख लीजिएगा असम, ठीक है, असम भर लीजिए। ये हो गया आपका इसका आंसर, ठीक है। समझ में आ रहा होगा कैसे कैसे भर रहे हैं। अगला देखिए, छत्तीसगढ़ की राजधानी नगर इस चिन्ह द्वारा दिखाना है। अब देखिए छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है, तो आप सभी को याद होना चाहिए, छत्तीसगढ़ की राजधानी होता है रायपुर। क्या होता है, रायपुर, ठीक। ये छत्तीसगढ़ की राजधानी का आंसर हो जाएगा, इस तरह लिखेंगे रायपुर। रायपुर, ये सब जितने भी प्रश्न लिख रहे हैं फ्रेंड्स, आपको जो उत्तर पुस्तिका रहता है उस पर लिखना रहता है ना, आपको यहीं पर लिख के बता देना, आपको उत्तर पुस्तिका पर नंबर डाल के लिख लीजिएगा इस तरह। अब देखिए इसको कैसे मानचित्र पर भरेंगे, तो देखिए अब इसमें देखेंगे छत्तीसगढ़ का आप पड़ता है, तो देखिए ये जो मानचित्र, ये वाला भाग जो है, ये वाला भाग पूरा जो है ये आपका छत्तीसगढ़ पड़ता है ना। देखिए ये बिहार है, ये झारखंड है, और ये क्या है, छत्तीसगढ़ है। इसमें रायपुर को दिखाना है, यहीं पे चाहेंगे तो दिखा सकते हैं, या इसको तीर ऐसे खींच के यहाँ पे एक बिंदु दिखाना नहीं, इस तरह करके ऐसे करके गोला चिन्ह बिंदु द्वारा इसको ऐसे करके कौन सा है, नाइन बी का पाँचवा नंबर है, नाइन बी का पाँचवा नंबर है, और क्या लिखेंगे यहाँ पे रायपुर, रायपुर, ठीक है। तो अच्छा, <clears throat> छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है, रायपुर। तो जैसे मानचित्र भरे इसी प्रकार से पूरे मानचित्र को आपको बोर्ड के एग्जाम में भरना रहता है, ठीक है। जब मानचित्र के नाइन ए और नाइन बी मानचित्र से टोटल दस नंबर के आपके हर साल बोर्ड के एग्जाम में आता है, और जो प्रश्न बताएं यही प्रश्न बार बार रिपीट होता है। तो इन प्रश्नों को एक जगह लिख के आप मानचित्र पर इन सवालों का प्रैक्टिस जरूर कर लीजिए। और जितने भी सामाजिक विज्ञान के जो वायरल पेपर है दो हज़ार चौबीस का, इसका संपूर्ण आप तैयारी करके बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा, ठीक है। इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का आप सभी को वायरल पेपर जो है आपको बता रहे हैं, उससे जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल है सभी आपको साथ में करा रहे हैं, ठीक है।
तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।